मद्यप्रदेश के खरगोन जिले में समिपस्त ग्राम बागोद में ब्लोक मेडिकल ओफिसर अनुच खारकु ने प्रात्मिक स्वास्त केंद्र का ओचक निरिक्षन दो पहर डेड़ बजे किया जिसमें उन्हें अस्पताल में ताला लगा मिला कमपोडर रजक को सुचना दी गई और उसने आकर ताला खोला कुछ समय पहले भी शेत्रिय संयुक्त संचालक एश नायक ने ओचक निरिक्षन किया था तब भी यहां ताला लगा मिला था फिर भी कोई सुधार नहीं हुआ ब्लोक मेडिकल ओफिसर के द्वारा पूरी जानकारी लेने पर पाया गया कि यहां के प्रभारी डॉक्टर अर्विंद गड़वाल, संदीप चोधरी और आयुष चिकिसक सुरज अहिरिया बिना सुचना के नदारत थे ब्लोक मेडिकल ओफिसर ने कहा कि यह प्रात्मिक स्वास्त केंद्र है, इसे 24 घंटे खुला रहना चाहिए, कभी भी आकस्मिक चिकिसा सुविधा की आवशक्ता पढ़ सकती है उनके द्वारा स्टाप रजिस्टर और OPD रजिस्टर भी चेक किया गया, और ये मित्ता मिलने पर पंच नामा बनाया गया और ग्रामिनों के समक्ष कार्यवाई का आश्वासन दिया ब्लोक मेडिकल ओफिसर ने ग्रामिनों को कहा कि आप लोगों को थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा और जब कोई नहीं हो तब हमें खबर करे चर्चा के दोरान कूर्व सरपंच सोभाग दरबार सुगन चंद्रजाट द्वारा बताया गया कि हम जब भी आते हैं तब अस्पताल में कोई नहीं मिलता है ग्रामिनों को इलाज के लिए भटकना पड़ता है 30 बेट का यह अस्पताल करीब 133 लाग की लागत से बना है मगर कोई सुविधा नहीं है यहाँ पर साफ सफाई में भी यहाँ अस्पताल फिसड़ी है ASW24 News के लिए अजे तीवारी के साथ शाहित खान की रिपोर्ट ट्रप्र अजे एमिर्ट के लिए पर शाहिते हैं गौपाल केर औरहा है मत्यां से त्रेडिंग इस रखने के अग्रेज के भौपाल में इसकी जाटकरी इन्होंने नहीं बरेशा भिकारी और शीव को दिया हो रहा है नहीं भिया हो रहा है अब नदम से दूर्वासा पर बात्षी एम अच्छु गशा भात इंपर उनके दौर्ण यह बताया गया है कि उनकी जानकारी उनके नाविश्वरी की लिए इक अपिरेशन है इसके भी पो है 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 हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले मत्या प्रदेश के राच आप